नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज पूरा विश्व कोविड नाइन्टीन की चपेट में है और ऐसे में हम सब लोगों की ये जिम्मेदारी बनती है कि हम खुद भी सुरक्षित रहें और अपने आसपास के अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को भी सुरक्षित रखें। तो Hindi Sahitya warta परिवार आपसे ये अपील करता है कि आप कोविड नाइन्टीन से जो भी बचने के उपाय हैं उनको सही तरीके से आप लागू अपने ऊपर करें। जो भी चीज़ें हैं जिससे हम इस महामारी से बच सकते हैं, जो भी उपाय हैं उनको अपनाएं। तो UGC NET JRF Hindi की परीक्षा की हमारी तैयारियां चली हैं और कब ये परीक्षा होगी अभी तक हमें बिल्कुल भी मालूम नहीं है, क्योंकि विश्व भर में जो ये कोविड का असर है ये देखने को मिला है और भारत में लगभग आज की जो स्थिति है वो बहुत ज़्यादा ख़राब दिन ब दिन होती जा रही है। लेकिन फिर भी हम उम्मीद ये करेंगे कि ये बहुत जल्द इस महामारी का खात्मा हो और हम एक बार फिर से अपनी खुशहाल ज़िंदगी जिएं। दोस्तों, अगर हम बात करें UGC NET jrf Hindi की परीक्षा की, तो चाहे परीक्षा कभी भी हो, हमारी तैयारियों में भी कोई कमी नहीं होनी चाहिए। हमें इसको एक अवसर की भांति लेना चाहिए कि हमें जो जो भी हमारे पास आज तक जो डाउट्स थे या जिन विषयों के ऊपर हम हमसे थोड़ी सी छूट रह गई थी, उनको हम अभी जो है थोड़ा और उसको रिकवर कर सकते हैं। इस तरीके से हमने इस चीज़ को लेना है। तो बिल्कुल पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ें, ऐसा ना सोचें कि पेपर आगे पोस्टपोन हो रहा है थोड़ा रिलैक्स हो जाते हैं। आपने क्या करना है, सिंप्लिसिटी से और बिल्कुल एक रेगुलरिटी के तरीके पर आपने अपनी तैयारियों को जारी रखना है। और इसी क्रम को जारी रखते हुए Hindi Sahitya warta चैनल के माध्यम से हमने आज एक और प्रश्नोत्तरी आपके लिए लाई है। हालांकि इससे पहले भी हमने यूजीसी नेट के लिए आपके लिए बहुत सारे मॉक टेस्ट लाए हुए हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि हमने लिखा है कि 2004 से लेकर के 2020 तक के जो पूछे गए प्रश्न हैं उनके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं। लगभग 1000 प्रश्न उसमें हमने रखे हैं जो बिल्कुल व्याख्या सहित हैं। तो 2004 से लेकर के 2020 तक के प्रश्न हमने उसमें रखे हैं, तो आप उनको भी ले सकते हैं। बहुत ही कम प्राइस उसका हमने रखा है, तो आपके लिए वो बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होंगे। तो चलिए आज की इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं और आज के जो 10-15 क्वेश्चन देख लेते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न हैं जो यूजीसी नेट के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहला प्रश्न ये है कि पिता की हत्या के आरोपी से प्रेम की घटना किस कहानी में वर्णित है। तो देखिए, महत्वपूर्ण चीज़ है इसमें कही गई है कि पिता की हत्या का जो आरोपी है उसी से जो प्रेम की घटना है ये किस कहानी में बताई गई है। तो देखिए, आपने एक चीज़ देखा होगा कि अब जो हमारा यूजीसी नेट का जो पाठ्यक्रम है ये 10 इकाइयों में विभक्त है और प्रत्येक इकाई से मिनिमम 5 प्रश्न आपको देखने को मिलते ही हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है हमने वो कहाँ से रखा है, वो हमारा जो हिंदी कहानी वाला जो यूनिट है देखिए उससे रखा है। हालांकि लास्ट ईयर हम देखते हैं कि जो हिंदी कहानी से बहुत कम प्रश्न पूछे गए थे, लगभग तीन या चार प्रश्न, इससे ज़्यादा नहीं पूछे गए थे। लेकिन इस बार हमें वैसे ही नहीं सोचना है जैसे पिछली बार आया था, थोड़ा सा अलग हमने करना है कि कहानियों को भी ज़्यादा टाइम देना है। हालांकि कहानियाँ कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है जो यूजीसी नेट की परीक्षा में लगी है और बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त कहानियाँ हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। आप चाहें तो हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें हमने उसको जितनी भी आपकी हिंदी कहानियाँ उनको रखा हुआ है, आप वहाँ से उनको पढ़ सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट हम वहाँ पर उनको रखा है उसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया देखिए पिता की हत्या के आरोपी से प्रेम की घटना किस कहानी में वर्णित है? तो मारे गए गुलफाम या फिर इसका दूसरा नाम क्या है देखिए तीसरी कसम। तो ये किसकी रचना है? फणीश्वरनाथ रेणु की रचना है, ठीक है। तो क्या ये है इसका या फिर अपना अपना भाग्य जो किसकी कहानी है? जैनेन्द्र कुमार की कहानी है। और तीसरा आकाशदीप जो जयशंकर प्रसाद की कहानी है। और चौथा है आपका उसने कहा था जो चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी है और ये प्रसिद्ध कहानी इनकी मानी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर यह पूछा गया है कि पिता के हत्या के आरोपी से प्रेम की घटना किस कहानी में है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा जयशंकर प्रसाद कृत कहानी आकाशदीप, ठीक है। तो आकाशदीप कहानी की रचना कब हुई थी ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि आपको इस तरीके से हो सकता है इनको सीक्वेंस वाइज भी रखने को पूछा जाए, तो आपने एक तो इसकी डेट्स को याद कर लेना है, ठीक है। जो दूसरी चीज़ इसमें देखिए महत्वपूर्ण है कि ये किस तरीके की कहानी है कि ये कर्तव्य और प्रेम के अंतर्द्वंद्व को परिभाषित करती कहानी है, ठीक है। और इसकी जो प्रमुख पात्र है देखिए वो कौन है? वो चंपा है। और चंपा का एक महत्वपूर्ण कथन आपने देखा होगा यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछा गया है, स्त्री होना कोई पाप है, ठीक है। तो वो किसको कहती है ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। और छोटी सी कहानी है, ज़्यादा मुश्किल कहानी नहीं है, एक बार इसको आप ज़रूर पढ़ेंगे तो सारा का सारा जो उसका कथानक है वो आपको ईजिली इसमें याद रह सकता है। तो देखिए कर्तव्य और प्रेम के जो अंतर्द्वंद है उससे जूझती जो चंपा है उसके संपूर्ण जीवन क्या है कर्तव्य के लिए समर्पित करने की ये रोमांटिक कहानी है आपकी आकाशदीप। अगर हम बात करें देखिए दूसरी कहानियों की, यहाँ पर जो मारे गए गुलफाम है जो फणीश्वरनाथ रेणु की है, है ना, और इसका अन्य नाम क्या है? तीसरी कसम, मारे गए गुलफाम उर्फ तीसरी कसम, ठीक है। तो इसके जो प्रमुख पात्र हैं देखिए कौन कौन से हैं, जैसे गाड़ीवन गाड़ीवान हीरामन हो गया, है ना, और कंपनी की औरत हो गई, और जो हीराबाई है, ठीक है, वो है। अगर हम गौण पात्रों की बात करें जैसे पलटदास हो गया, लाल मोहर हो गया, है ना, उसका जो नौकर लहसनवा हो गया या धुनीराम, ये जो है इसके प्रमुख पात्र गौण पात्र हैं किसके? आपके मारे गए गुलफाम कहानी के। तो देखिए ये जो कहानी है ये भी प्रेम पर ही आधारित है। कैसी प्रेम पर? जो, जो आपका हीरामन और जो हीराबाई है उनके जो बैलगाड़ी सफ़र के माध्यम से लोक संस्कृति और उसमें जो शामिल रस और मर्यादित जो निश्चल प्रेम है उसको व्यक्त करने वाली ये कहानी है। तो हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए कि बैलगाड़ी सफ़र के माध्यम से लोक संस्कृति और उसमें निहित रस और मर्यादित निश्चल प्रेम को अभिव्यक्त करने वाली कहानी कौन सी है? तो वो है आपकी मारे गए गुलफाम उर्फ तीसरी कसम। अब अगर हम बात करें अपना अपना भाग्य जो कहानी है देखिए ये जैनेन्द्र कुमार की है। इसमें इन्होंने क्या किया है, जो शिक्षित मध्य वर्ग है देखिए उसकी स्वार्थपरता को उजागर करने वाली ये कहानी है। ठीक है, तो ये किसमें है आपका अपना अपना भाग्य में है। अगर हम बात करें देखिए इसके प्रमुख पात्रों की, तो इसमें एक कथावाचक है, उसका मित्र है, वकील है और दस वर्षीय जो बेघर पहाड़ी बच्चा है। तो ये है आपके अपना अपना भाग्य में, जिसके रचनाकार जैनेन्द्र कुमार हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें कि इसमें किस शहर की बात की गई है, तो अपना अपना भाग्य कहानी में जो आपका नैनीताल है देखिए उसकी बात इसमें की गई है, नैनीताल शहर की बात की गई है, नैनीताल परिवेश की, जो शहर के परिवेश की। ठीक है, तो ये चीज़ भी किसमें है, अपना अपना भाग्य में है। और उसने कहा था, ये कहानी तो आप लोगों ने बहुत बार पढ़ी भी होगी, बहुत ही रोचक है, द्वितीय प्रथम विश्व युद्ध पर आधारित है, उन्नीस सौ पंद्रह के आसपास लिखी गई है ये कहानी। ठीक है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी की और लहना सिंह इसका प्रमुख पात्र है। ठीक है, तो अपने आप में पूर्वदीप्ति शैली में लिखी गई ये कहानी है। तो इसके संबंध में आपको आ, मैं समझता हूँ कि बहुत सारी चीज़ें पहले से ही पता होंगी। तो ये था पूरा का पूरा आपका फिफ्टी फर्स्ट जो क्वेश्चन है आज का, है ना। तो चलिए अब दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पर इसका जो उत्तर था वो होगा आकाशदीप। अगला प्रश्न है देखिए, प्रश्न संख्या फिफ्टी टू, असंगत कथन बताइए। तो जो आपका गलत कथन है वो कौन सा है? तो इस तरीके के प्रश्न अब जो आपका कंसेप्चुअल जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा पूछे जा रहे हैं यूजीसी नेट की परीक्षा में, लेकिन रेशो फिर भी बराबर बराबर है, लेकिन पहले की अपेक्षा से अब ये थोड़े से ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं। यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है कि आपका जो साहित्य के क्षेत्र में देरिदा के विखंडनवाद को उत्तराधुनिक विमर्श माना जाता है। तो ये कथन क्या है, बिल्कुल सही है। जो आपका जैक देरिदा थे देखिए ये क्या है, विखंडनवाद क्या माना जाता है इनको, विखंडनवादी। ठीक है, और इनका जो विखंडनवाद है देखिए उसी को उत्तराधुनिक विमर्श माना जाता है। तो ये कथन क्या है, सही है। देरिदा के अनुसार साहित्यकार एक पाठ का निर्माण करता है। तो किसका निर्माण करता है, पाठ का निर्माण करता है। तो ये बात भी क्या है, बिल्कुल सही है। और नेक्स्ट देखिए, इस पाठ का एक निश्चित अर्थ होता है। तो ये वाला कथन क्या है, ये गलत है। क्यों? क्योंकि जो पाठ है उसका एक ही निश्चित अर्थ नहीं होता, बल्कि यह क्या करता है, पाठक को अलग-अलग जो है अर्थ देता है और अनेक अर्थ केंद्रों में से किसी एक को स्थिर करने का काम कौन करता है, पाठक करता है। यह जरूरी नहीं है कि जो पाठक है यो पाठ का विखंडन करके लेखक के अनुभव तक पहुंचे ही पहुंचे। ठीक है, तो इसलिए ये कहा गया है कि इसका एक पाठ, इस पाठ का जो है निश्चित अर्थ नहीं होता और जो आपका पाठ है वो क्या है, अलग अलग अर्थों को देता है, है ना। जो उसका काम क्या है, जो आपका जो पाठ का विखंडन करके निर्माण की जो प्रवृत्ति तक पहुंचाना है, ठीक है। पाठ अर्थ लीला मात्र है, ठीक है। तो ये क्या है, ये कथन अपने आप में सही है कि जो आपका पाठ है वो क्या है, अर्थ लीला मात्र माना जाता है, ठीक है। तो ये था इसका सही आंसर क्या हो जाएगा कि इस पाठ का एक निश्चित अर्थ होता है। तो अगर यहाँ पर नहीं होता तब ये सही होना था, यहाँ पर ये वाला कथन क्या है, अपने आप में गलत हो जाएगा देरिदा के अनुसार कि इस पाठ का एक निश्चित अर्थ नहीं होता है। इस तरीके से ये सही होना था। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 53 है। देखिए, गद्य की स्थिति पर विचार करते हुए किसने कहा, आजकल भाषा की भी बुरी दशा है, बहुत से लोग शुद्ध भाषा लिखने का अभ्यास होने के पहले ही बड़े बड़े पोथे लिखने लगते हैं, जिनमें व्याकरण की भद्दी भूल तो रहती ही है, कहीं कहीं वाक्य विन्यास तक ठीक नहीं रहता। तो एक चीज आपने याद रखना है, जब भी भाषा की बात हो रही है, देखिए सबसे पहले जैसे डॉक्टर भोलानाथ तिवारी हैं, इन्होंने भी कुछ ना कुछ चीजें जरूर कही हैं, ठीक है। महावीर प्रसाद द्विवेदी का कथन भी है यह, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, तो ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। भाषा संबंधी अगर कोई भी प्रश्न पूछा जाए, अगर आपने गैस करना है किसी चीज़ों को, तो इन तीनों में से आप जा सकते हैं, ठीक है। इन तीनों में भी आपको अब एलिमिनेट करने की ज़रूरत है। अगर हम बात करें महावीर प्रसाद द्विवेदी की, तो इन्होंने क्या किया था, आपका जो हिंदी नवजागरण में इनका ज़्यादा योगदान रहा है, आप जानते भी हैं, सरस्वती पत्रिका के माध्यम से इन्होंने हिंदी को ज़्यादा तवज्जो देने की कोशिश की थी। तो यहाँ पर पूछा यह गया है कि गद्य की स्थिति में, तो गद्य पहले से चला आ रहा था, ठीक है। तो इनसे थोड़ा सा पहले की बात अगर हम करें तो वो रामचंद्र शुक्ल और भोलानाथ तिवारी, ये क्या है, ये दो ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो जो आपका हिंदी गद्य है देखिए, उसकी शक्ति और दुर्बलताओं के संबंध में ये बात कही है, दो लोगों ने कहा है इस संबंध में, एक तो आपके ये भोलानाथ तिवारी जी हो गए, दूसरा रामचंद्र शुक्ल जी हो गए। इन्होंने दो महत्वपूर्ण कथन कहे हैं। देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये कथन जो यहाँ पर लिखा गया है, ये शुक्ल का कथन है, बाकी इसमें नहीं होंगे, ठीक है। तो ये बात किसने कही थी, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कही है हिंदी गद्य की शक्ति और दुर्बलताओं के किसमें, संदर्भ में। लेकिन भोलानाथ तिवारी का भी एक कथन है, वो आप जो हिंदी गद्य का स्वरूप व विकास जो एक विषय है, कहाँ कौन सी पुस्तक में, हिंदी का गद्य साहित्य में, वहां पर इन्होंने उसको रखा है। आप हिंदी गद्य साहित्य जो पुस्तक है उसको एक बार जरूर पढ़िएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है दोनों के इनके। तो शुक्ल का कथन मैंने आपके बीच में रखा था। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन है, देखिए यहां पर लिखा है, युद्ध विषय पर लिखा हिंदी का पहला श्रेष्ठ उपन्यास कौन सा है। तो युद्ध विषय पर लिखा गया हिंदी का पहला उपन्यास पूछा गया है, श्रेष्ठ उपन्यास वो भी। अगर हम बात करें देखिए सबसे पहला यहाँ पर विकल्प है तो यह है आखिरी कलाम। तो आखिरी कलाम किसकी रचना है, देखिए यह आपका दूधनाथ सिंह का उपन्यास है। और इसका जो रचना काल है देखिए वो कब है, वो है आपका 2003, ठीक है, तो 2003 में लिखा गया था दूधनाथ सिंह के द्वारा ये। ठीक है, नेक्स्ट देखिए जुगलबंदी। तो अगर हम बात करें इससे पहले कि आखिरी कलाम का जो विषय वस्तु क्या है, आखिरी कलाम का विषय है आपका बाबरी मस्जिद ध्वंस की घटना का चित्रण इसमें किया गया है बाबरी मस्जिद का। ठीक है, तो ये आप एक बार याद कर लीजिएगा या फिर नोट डाउन कर लीजिएगा अपनी कॉपी में। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ पर हम इसका पीडीएफ आपको मुहैया करवा देंगे। और ये जो सीरीज हमारी लगातार चली हुई है जो मॉक टेस्ट की, इसका हम पीडीएफ आपको वहाँ पर दे देंगे। तो अभी फिलहाल अगला प्रश्न, अगला जो हमारा विकल्प है वो देख लेते हैं, जुगलबंदी। तो जुगलबंदी किसका उपन्यास है देखिए, ये आपका गिरिराज किशोर का। तो गिरिराज किशोर हिंदी उपन्यासों में बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है हिंदी उपन्यासकारों में, और इनके जो महत्वपूर्ण उपन्यास हैं देखिए, जैसे आपका परिशिष्ट हो गया, यथा प्रस्तावित हो गया, जैसे आपका यात्राएं हो गया, या फिर पहला गिरमिटिया हो गया, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण उपन्यास है। आपने देखा होगा प्रीवियस ईयर पेपर में कई बार इन प्रश्नों की विषय वस्तु पूछी गई है। तो यहाँ पर मैंने जुगलबंदी रखा है, इसमें क्या है, अंग्रेजी जो सत्ता है उसका अंत और कांग्रेस के रूप में नए सत्ता वर्ग के उदय का अंकन इसमें किया गया है, जो आपका जुगलबंदी है। और इसका जो रचना काल है देखिए, ये है 1973 में जुगलबंदी का रचना काल। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका देखिए चक्रव्यूह। तो चक्रव्यूह श्रवण कुमार गोस्वामी की रचना है। ठीक है, और इसका रचना काल है 1988। तो 1988 में इसको लिखा गया था। और ये किस पर आधारित है, इसकी विषय वस्तु क्या है देखिए, ये है आपका जो आपका विश्वविद्यालय जो परिसर है, है ना, उसकी जो महत्वपूर्ण विश्व विश्वविद्यालय परिसर के परिप्रेक्ष्य को ये दर्शाने वाला उपन्यास है, जो श्रवण कुमार गोस्वामी इसके क्या माने जाते हैं, रचनाकार माने जाते हैं। और विश्वविद्यालय परिसर की जो वास्तविकताएं हैं उनको इसमें चित्रित किया गया है चक्रव्यूह में। आपने देखा होगा विश्वविद्यालय पर या महाविद्यालय पर आधारित जो आपके उपन्यास हैं वो कौन-कौन से हैं, उस पर भी आपको थोड़ा बहुत जानकारी होना चाहिए, है ना। दुष्यंत कुमार ने एक आपका जो महाविद्यालय परिसर पर उपन्यास लिखा है, वो कौन सा उपन्यास है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर कह सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए धूप छाही रंग। तो धूप छाही जो रंग है देखिए, ये उपन्यास कब लिखा गया था, ये लिखा गया था 1970 में। तो सबसे पहले तो इसको ही आप मानिए, क्योंकि तीन जो उपन्यास हमने ऊपर के discuss कर लिए उसमें कहीं भी युद्ध विषय पर लिखा गया नहीं चीज़ है। हालांकि बाबरी मस्जिद जो ध्वंस है उस पर हमने देख लिया कि वो आखिरी कलाम था। ठीक है, दूधनाथ सिंह के द्वारा जो रचा गया उपन्यास है। नेक्स्ट आता है आपका जो धूप छाही रंग है, इसके जो रचनाकार हैं देखिए ये हैं गिरीश अस्थाना। और गिरीश अस्थाना ने इसकी रचना कब की थी, 1970 में की गई थी। और यह जो आपका उपन्यास है देखिए, यही क्या है, युद्ध विषय पर लिखा हिंदी का पहला श्रेष्ठ उपन्यास माना जाता है। और इसमें आपका क्या है देखिए, जो आपका धूप छाही रंग है, द्वितीय विश्व युद्ध और उसके दफ्तर क्या जो जिंदगी का बड़े पैमाने पर चित्रण किया गया है, जो दफ्तर की जिंदगी है, दूसरे विश्व युद्ध और दफ्तर की जिंदगी का बड़े पैमाने पर इसमें चित्रण किया गया है धूप छाही रंग में। तो सही उत्तर क्या होगा आपका इसमें, धूप छाही रंग। तो ये था प्रश्न संख्या फिफ्टी फोर्थ। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, पचपनवां क्वेश्चन है देखिए, साहित्य के लेखक के विशिष्ट व्यक्तित्व का प्रकाशन है। तो देखिए साहित्य क्या है, लेखक के विशिष्ट व्यक्तित्व का प्रकाशन है। तो ये बात अपने आप में क्या है, सही है कि जो एक साहित्य होता है वो लेखक का जो विशिष्ट व्यक्तित्व होता है उसी का ही परिणाम माना जाता है कि हर कोई व्यक्ति साहित्य नहीं कर सकता। ये हमने पहले भी जब हम आप देख रहे हैं देख रहे होंगे कि जब हम काव्यशास्त्र के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पर हमने ये चीज़ पढ़ी थी, ना कोई हर कोई राइटर हो सकता है और ना ही कोई सहृदय हो सकता है, है ना। उसके पास क्या होनी चाहिए, प्रतिभा होनी चाहिए, उसके पास बुद्धि होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें क्या है, एक साहित्यकार में और एक सहृदय में और लेखक में होना बहुत ज़रूरी मानी जाती है। तो यही चीज़ यहाँ पर भी कही गई है कि साहित्य लेखक के आ, क्या है, विशिष्ट व्यक्तित्व का प्रकाशन है, क्योंकि जनसमूह के पास अपने अनुभवों को व्यक्त करने की कलात्मक सामर्थ्य नहीं होती। तो ये बात भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और सही है ये भी कि जो जनसमूह है या जो आम जनमानस है उसमें आपके जो अनुभव हैं, उनके पास जो अनुभव हैं उनके अपने, उनको अभिव्यक्त करने की क्या है, उनमें कलात्मक सामर्थ्य नहीं होता। आपने देखा भी होगा कि जब आप मान लीजिए कि कोई आप अपने दोस्त के बीच में बैठे हैं, कुछ एक दोस्त आपने देखे होंगे कि बहुत अच्छे से मान लीजिए उन्होंने कोई मूवी देखी है या कोई धारावाहिक सीरियल देख लिया उन्होंने, ठीक है, तो वो क्या करते हैं कि अच्छे से कुछ एक इलेबोरेट कर देते हैं, आपको बता देते हैं। लेकिन कुछ एक लोग क्या करते हैं, बस थोड़ी सी चीज़ आपको थोड़े से में ही ख़त्म कर देते हैं। तो यही चीज़ है कि जो यहाँ पर भी कही गई है कि जो जनसमूह के पास अपने जो अनुभव हैं उनको व्यक्त करने की कलात्मक सामर्थ्य अधिकतर लोगों में नहीं होता है, तभी तो हम कह सक कहते हैं कि हर कोई कवि भी नहीं हो सकता, है ना। तो ये चीज़ क्या है, दोनों ही इसमें सही हैं। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 56 से देखिए, शुक्ल के अनुसार निम्नलिखित सिद्धों का सही क्रम क्या है। तो मैंने एक चीज पहले भी आपको कही थी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य के सेंटा क्लॉज हैं, हर चीज में इन्होंने कुछ ना कुछ चीजें कही हैं, ठीक है, चाहे आपके आपका जो सूफी कवि हैं उनको इन्होंने आगे पीछे किया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो आपके सिद्ध हैं, सिद्धों की कितनी संख्या है ये सब लोग आप जानते हैं। वहां पर प्रश्न कैसे पूछा गया है कि शुक्ल के अनुसार इनका सही क्रम कौन सा है। तो इसका जो सही क्रम है देखिए, लुईपा, लीलापा, गोरक्षपा और कण्हप्पा। तो ये प्रश्न मैं आपको ज़्यादा विस्तार से नहीं बताऊंगा, इसको आपको समझने के लिए हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल का पढ़िए, वहां पर आपको ये प्रश्न अच्छे से मिलेगा। और इसके अलावा जो सर्वविदित है, है ना, जो अन्य विद्वानों ने या सब ने माना है, वो क्रम कौन सा है ये भी आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। शुक्ल के अनुसार मैंने यहाँ पर बता दिया कि सबसे पहले लुईपा हैं, फिर लीलापा आएंगे, फिर गोरक्षपा और आखिर में इसमें कण्हप्पा इन्होंने रखे हैं।
और इसके अलावा जो अन्य है वो आप जरूर देखिए, इनका जो रचना काल है या इनका जो जन्म वर्ष है वो आप हिंदी साहित्य का इतिहास जो पुस्तक है रामचंद्र शुक्ल की, उसको आप देख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 57 है। देखिए, जिहाल मिस्किन मकुन तगाफुल दुराए नैना बनाए बतियां, बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है और ये एक गजल भी है। अगर आप YouTube में इसको सर्च करेंगे देखेंगे कि जिहाल मिस्की मकुन तगाफुल दुराए नैना किसने इसको गाया है, बहुत ही सुरीली आवाज़ में, तो आप इसको याद रख सकते हैं। और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण ये गज़ल है बेसिकली, है ना। और ये किसकी है, ये देखिए सबसे इसके जो रचनाकार माने जाते हैं अमीर खुसरो, ठीक है। तो अमीर खुसरो की पंक्तियां आपने देखा होगा कि यूजीसी नेट की परीक्षा में या इनकी पंक्तियां या इनकी पहेलियां जरूर पूछी जाती हैं और ये हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल हैं, ठीक है, इनकी पहेलियां और मुकरियां, तो आप इनको जरूर पढ़ के जाइएगा। और इनकी जो महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं, खासकर आपको रेखता डॉट कॉम आप देखेंगे तो वहाँ पर इनकी बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। क्लियर है। तो इसका जो सही उत्तर होगा अमीर खुसरो। और अमीर खुसरो की एक और पंक्ति भी है, गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे खेस आ, केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चहूं देश। तो ये इनके जो निज़ामुद्दीन औलिया जो इनके गुरु थे उनकी मृत्यु पर उन्होंने ये बात कही हुई थी, तो ये भी कई बार पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न है 58 प्रश्न, हरिवंश राय बच्चन की रचनाएं नहीं हैं। तो ऐसे कूट में भी आपने देखे हैं कि प्रश्न पूछे जाते हैं कि दो रचनाएं होती हैं, दो रचनाएं नहीं होती हैं, या तीन होती हैं, एक नहीं होती है, ठीक है। तो यहां पर यह पूछा गया है कि हरिवंश राय बच्चन की जो रचनाएं हैं वो नहीं हैं। तो जाल समेटा, तो जाल समेटा किसकी है? ये तो हरिवंश राय बच्चन की रचना है या नहीं है, ये आपने अब देखना है, ठीक है। तो जाल समेटा जो है देखिए ये इनकी रचना है और ये इन्होंने 1973 में लिखी थी। कब लिखी थी? 1973 में हरिवंश राय बच्चन जी ने इसको लिखा था, ठीक है। नेक्स्ट जो रचना है देखिए शूल फूल, तो शूल फूल 1934 में लिखी गई रचना है। ये किसकी है? ये है आपके नरेंद्र शर्मा। जो भी ये नरेंद्र शर्मा है देखिए किस तरीके के कवि थे, स्वच्छंदतावादी कवि थे, और आपके जो हरिवंश राय बच्चन हैं ये भी उसी की श्रेणी में आते हैं, लेकिन इनको हालावाद का प्रवर्तक माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये पूछा गया है कि शूल फूल जो किसकी रचना है, ये देखिए ये नरेंद्र शर्मा की रचना है और ये 1934 में उन्होंने लिखी थी। किरण बेला, तो किरण बेला किसकी रचना है देखिए ये है रामेश्वर शुक्ल अंचल की, ठीक है। तो रामेश्वर शुक्ल अंचल भी स्वच्छंदतावादी काव्यधारा के प्रमुख कवियों में शामिल है। और किरण बेला की रचना इन्होंने कब की थी? 1941 में, 1941 में इन्होंने इसको लिखा था किरण बेला को। बुद्ध और नाचघर, तो जो बुद्ध और नाचघर है देखिए ये रचना किसकी है? ये आपके हरिवंश राय बच्चन जी की है। तो इसकी रचना इन्होंने कब की थी? 1958 में, ठीक है, 1958 में इन्होंने इसको लिखा था और 1973 में इन्होंने जाल समेटा लिखी है।
तो ये दो रचनाएं इनकी हैं, तो कौन सी नहीं है? विकल्प नंबर दो और तीन इसमें सही उत्तर हो जाएगा कि शूल फूल और किरण बेला हरिवंश राय बच्चन की रचनाएं नहीं हैं। तो हरिवंश राय बच्चन की जो अन्य रचनाएं देखिए, जैसे मधुशाला हो गया, मधुबाला हो गया, मधुकलश हो गया, निशा निमंत्रण हो गया, ये आपने देखा होगा कि ये इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, इनको क्रमानुसार रखने को कहा जाता है। तो आप इनकी जो रचनाएं हैं उनको जरूर पढ़ के जाइएगा, है ना। तो बच्चन सिंह या सॉरी हरिवंश राय जो बच्चन है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ना सिर्फ यूजीसी नेट के लिए, हिंदी से रिलेटेड कोई भी परीक्षा देने आप जाएंगे वहां पर इनसे रिलेटेड कई बार प्रश्न पूछा गया है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 59 है, देखिए असंगत कथन बताइए। एक और प्रश्न रखा है हमने ठीक वैसे ही असंगत कथन वाला। तो यहां पर लिखा गया है उर्वशी क्या है आपका, उर्वशी से लेकर महाराणा का महत्व तक की सभी रचनाएं छायावादी हैं। तो देखिए ये कथन अपने आप में क्या है, आ, सही है या गलत है। तो उर्वशी जो रचना है देखिए इसका जो रचना काल कब है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, है ना। बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है और ये चंपू काव्य है। चंपू काव्य का मतलब जिसमें आपका गद्य और पद्य का मिश्रण है। ये कब लिखी गई थी, है ना, 1909 में लिखी गई थी। चलिए मैंने खुद ही आपको बता दिया, ठीक है, जो 1909 में। तो अगर ये 1909 में लिखी है देखिए, ठीक है, फिर आता है आपका महाराणा का महत्व, ठीक है। चलिए इसका आप मुझे आ, समय कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो 1909 से लेकर के महाराणा का महत्व तक की जो सभी रचनाएं हैं ये छायावादी हैं। तो ये कथन अपने आप में ही क्या हो गया, गलत हो गया कि ये छायावादी नहीं है बल्कि द्विवेदी युगीन रचनाएं हैं। तो इसका जो पहले हमें पता चल रहा है कि ये कथन इसका क्या है, गलत है, उत्तर इसका ये हो सकता है। लेकिन देखते रहते हैं कि आगे भी कुछ एक गलत तो नहीं है। आंसू मुक्तक शैली में रचित विरह काव्य है। तो ये क्या है, ये बिल्कुल सही बात है कि जो आपका आंसू है देखिए ये क्या है, मुक्तक शैली में रचा गया, रचित जो क्या है विरह काव्य है। और इसके द्वितीय संस्करण में कितने हैं देखिए, सिक्सटी फोर छंद इसमें जोड़े गए हैं, जो आंसू आपका मुक्तक शैली में रचित विरह काव्य है, ठीक है। और आंसू का रचना काल है देखिए 1925 में इसको लिखा गया था, 1925 में। क्लियर है। फिर आता है कि जो प्रसाद की रचनाएं हैं उसमें क्या है, रहस्यवादी प्रवृत्ति है। तो ये कथन भी क्या है, सही है। तो इसलिए जो असंगत कथन होगा वो कौन सा होगा, वो होगा विकल्प नंबर एक, ठीक है। उर्वशी से लेकर महाराणा का महत्व तक की जो सभी रचनाएं कैसी हैं, द्विवेदी युगीन हैं, न कि छायावादी हैं। क्लियर है। तो फिफ्टी नाइन्थ जो प्रश्न का उत्तर क्या होगा, विकल्प नंबर एक होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या सिक्सटी है देखिए, विराम चिन्ह निबंध संग्रह के रचनाकार कौन हैं। तो इस तरीके से आपने देखा होगा, चाहे निबंध होगा, आलोचना होगा, आत्मकथा होगा, या फिर डायरियां होंगी, या कुछ अन्य शैलियां होंगी, उनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनको आप जरूर पढ़ के जाइएगा। जो विराम चिन्ह निबंध संग्रह है देखिए ये डॉक्टर रामविलास शर्मा जी का है। डॉक्टर रामविलास शर्मा किस तरीके के रचनाकार हैं, प्रगतिवादी या मार्क्सवादी निबंधकार इनको माना जाता है, और या आलोचक भी आप इनको कह सकते हैं, समीक्षक भी कह सकते हैं, इनकी आलोचना भी है, ठीक है।
तो ये आते हैं आपके किसमें, मार्क्सवादी आलोचकों में। ठीक है, चलिए अगला हम प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 61 है, देखिए भवई लोकनाट्य का संबंध किससे है? तो देखिए भवई जो लोकनाट्य है ये किससे संबंधित है? आपका गुजरात और राजस्थान, इन दोनों में ही इसका उपयोग किया जाता है जो आपका भवई लोकनाट्य है। अगर हम बात करें हरियाणा और उत्तर प्रदेश की, देखिए उत्तर प्रदेश में जो आपका नौटंकी है वो बहुत ही प्रसिद्ध लोकनाट्य माना जाता है। ठीक है, उसके अलावा जो हरियाणा में है, देखिए हरियाणा में भी नौटंकी का ही अगला रूप जो है स्वांग इसको माना जाता है, वो कहाँ पर है? हरियाणा का है। ठीक है, तो इसके अलावा आपने देखा होगा कि जो लोकनाट्य है, चाहे जात्रा हो गया, यक्षगान हो गया, जात्रा हो गया, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इनको आप एक बार ज़रूर पढ़ के जाइएगा। हमारे पाठ्यक्रम में इनको अलग से इस बार से जोड़ा गया है पिछले एक दो सालों से, तो इनसे प्रश्न पूछे जाने की संभावना हो सकती है। तो आप जितने भी हमारे लोकनाट्य हैं इनको आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा। ठीक है, ये बहुत ही ज़रूरी ज़रूरी है। जैसे ख्याल हो गया, माचा हो गया, ये कहाँ कहाँ के हैं, इनके बारे में आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 62 है, देखिए भारतेंदु के किस नाटक को वंशपुर का महाजन के नाम से भी जाना जाता है? तो देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इनके जो प्रमुख नाटक हैं उनकी विषय वस्तु क्या है, किस जो इनके अनुवादित नाटक हैं, इनके जो मूल नाटक हैं जिससे इनका अनुवाद हुआ है वो कौन से हैं, इनके बारे में आपको ज़रूर पढ़ के जाना है, क्योंकि भारतेंदु के नाटकों से अक्सर प्रश्न पूछा जाता है, तो इसको आप छोड़ नहीं सकते। इनके नाटकों को आप उंगलियों पर याद कर लें कि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल आपके लिए हो सकते हैं। तो भारतेंदु का नाटक को जो वंशपुर का महाजन नाम से जाना जाता है, देखिए वो है आपका दुर्लभ बंधु। और ये दुर्लभ बंधु जो नाटक है, देखिए वो वही नाटक है जो शेक्सपियर के नाटक मर्चेंट ऑफ वेनिस का जो भारतीय परिप्रेक्ष्य में इसमें चित्रण किया गया है दुर्लभ बंधु में। अगर हम इसके विषय वस्तु की बात करें जो मर्चेंट ऑफ वेनिस, ठीक है। और दुर्लभ बंधु जो नाटक है, देखिए इसका रचना काल कब है, 1880 इसका रचना काल माना जाता है। ठीक है, तो अगर नाट्य प्रकार की बात करें तो ये नाटक ही इनका है, है ना। हालांकि आप देखते हैं कि कुछ एक इनके नाट्य रासक हैं, कुछ एक आ, जो आ, आपका भाण है, ठीक है, ऐसे भी इन्होंने कुछ चीज़ें लिखी हैं, तो आप उनको भी लघु नाट्य या फिर कुछ और गीति नाट्य या इस तरीके के नाटक हैं, उनके विषय या उनके जो प्रकार हैं उनको भी पढ़ के जाइएगा, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है भारतेंदु हरिश्चंद्र के जो नाटक हैं। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर था यहाँ पर ये था दुर्लभ बंधु वंशपुर का महाजन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन, मौन भी अभिव्यंजना है, जितना तुम्हारा सच है उतना ही कहो, किस रचना की पंक्तियां हैं? तो मौन भी अभिव्यंजना है, हम लोग सब लोग जानते हैं, ये तो हैं किसकी, आपके जो रचनाएं आप देख भी रहे होंगे सबकी सब किसकी हैं, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की है। और किस रचना की ये पंक्तियां हैं, तो ये हैं इंद्रधनुष रौंदे हुए ये। ठीक है, तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए सिक्सटी फोर्थ क्वेश्चन, शुक्ल के अनुसार कबीर की वचनावली की सबसे प्राचीनतम प्रति कब लिखी गई है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार जो आपके कबीरदास जी हैं उनकी सबसे जो प्राचीन प्रति कहाँ पर या सॉरी कब लिखी गई है, ये लिखी गई थी 1512 ईस्वी में। ठीक है, तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है, आप इसको भी नोट डाउन कर लीजिए कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है उन्होंने कबीर की जो वचनावली है उसकी सबसे जो प्राचीन प्रति है वो कब लिखी गई मानी है, यह 1512 ईस्वी में। तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या सिक्सटी फिफ्थ है। देखिए आज का आखिरी प्रश्न है और आखिरी प्रश्न हम हमेशा की तरह इस बार भी रखा हुआ है हमने कि जो एक शब्द है वो किस भाषा का है। तो यहाँ पर हमने तकिया शब्द को रखा है कि तकिया किस भाषा का शब्द है। तो मेनली मैंने आपको पहले भी कहा है पुर्तगाली, अरबी, फारसी, तुर्की, इन चार पांच जो आपकी भाषाएं हैं विदेशी, इन शब्दों, इन भाषा के शब्दों को आप जरूर पढ़ के जाइएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और लगातार यूजीसी नेट हिंदी की परीक्षा में इस तरीके से एक प्रश्न पूछा जा रहा है। साथ ही साथ आप देखेंगे या तो आपको एक जो व्यंजन है द्वितीयकरण इस तरीके से पूछा जाता है, ठीक है, या उनके जो व्यंजनों के प्रकार हैं उस तरीके से, या वर्णों के प्रकारों से प्रश्न पूछा जा रहा है, या फिर आपको जो आपके शब्द जो के जो प्रकार हैं, ठीक है, उनसे पूछा जाता है कि कौन, जैसे यौगिक है, योगरूढ़ है, या फिर आपका कोई अलग प्रकार का शब्द है, है ना, सार्थक निरर्थक, इस तरीके से प्रश्न पूछा जा रहा है। तो शब्द से जो रिलेटेड प्रश्न है अक्सर हम लाते हैं अपनी प्रश्नोत्तरी में एक। तो यहाँ पर तकिया शब्द हमने रखा है, तो तकिया किस भाषा का शब्द है, देखिए ये है अरबी भाषा का शब्द। तो विकल्प नंबर चार है जो इसका सही उत्तर हो जाएगा, अरबी। ठीक है, तो ये थे आज के जो पंद्रह महत्वपूर्ण प्रश्न। आई होप आप लोगों ने कुछ नया आज इस लेक्चर से कुछ ना कुछ चीज़ें सीखी होंगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका सही लगता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं और अपने दोस्तों के बीच में आप हमारे चैनल के जो चीज़ें हैं उनको साझा कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, शबा खैर।